एक और बच्चे से मिल वाता हूँ इन पंकश थे पंकश का ओल इंडिया रंक 34 है और इसको निटी तृची एलॉट हुआ है और इसने फाइनल ये के साथ ही पिपरेशन किया था और फाइनल ये के साथ आराम से निटी तृची मिला है कैसे पढ़ाई करी समझी और सबसे मैं हर बच्चे को एक बाद बोलता हूँ कि क्लास से भी ज्यादा इंपोर्टेंट जी होती क्लास अटेंड करना वो तो है पर साथ में टेक्स पेपर्स पे भी बहुत फोकस करना है सेलेक्शन के तुरंद बाद भी मैंने पंकश को आप से मिल वाया था आप कॉले अलॉट ह जो गया तो मैं चाहूँगा एक बार बच्चों को फिर से अपने एक्समेंस को शेयर करो एंड वास अगेंस कंशिट अ माइम इस पंकज मारन आएम फ्रम भॉपाल मैं शरत सर से मिलने आया था देख चुली मैं दो तीन बर मिलने आ चुका हूँ मैं एक बार देर साल पहले जब मैं पहले टेस्सिरीज जोईन कर लो अब सर केप जैस जो थे शाम को थे तो मेरी घुच की कोचिंग रहती है शाम को तो उस वजह से मैं फ्रम भ्रॉफ कर पाया पर मैंने इक सिर्स टेस्स लेली है उल मैं पहला टेस देनने aya मेरे एकaż टेस टो मिस ओ जो गए भाध ऊ और पहले मैंने कभी उसको दिया नहीं था तो उसमें मेरा मार्क्स अराउंड 270 आया थे और सिर्फ मैट्स बन गई थी और बागी रीजनिंग इंग्लिश कुछ नहीं बन रहा था तो उससे उसको फिर देखते देखते धी धीरे-धीर मैंने रीजनिंग का इंग्लिश का और कंपीटर का पूरा कोर्स कवर करा और यह 270 से मेरे मार्क्स अराउंड 673 तक पहुंचे मेरे हाइस ट्रीट 673 और हमेशा ऐसा लगता था जब भी पेपल देके अनलेसिस करता था तो ऐसा लगता था यार 100-200 मार्क्स और बढ़ सकते थे और पेपल देने के बाद मेरा संडे को यही रहता था कि पूरे दिन बैठके रगभग बारा बज़े तक यहां पर टेस्ट होता था फिर पांच्छे बज़े तक मेरा अनलेसिस होता रहता था जो कॉषन ऑगए हैं उनको और शोट तरीकिए से केसे करना है या जाधै कोई कोई डिये जिननको में नंकमेने लॉंग मेटे से कर रा उसको शोट ट्रेक याट खुशन कुछ सूं से रहती हैं जिनको त्इन 旅ले रहते और एक ओप्शन अलग रहता हैं तो ऐसे कोशन भी बढ़ जाए तो आपका सीधे स्कोर बूस्ट हो जाता है और जब भी भी डिप्रेस्ट होता था तो सरद सर के मोटिवेशन वीडियो आते ही रहते थे एक्षुली में और संडे को हमको वैसे वीडियो मिलता रहता था पेपर के बाद प्रतिक साल देते थे कभी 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 की टेंशन मतलो और एक बात देखी मैंने जो सर ने बोला था पहले मैं जब टेस्ट देता था तो सोचता था यार फरस्ट रिंक लगाऊंगा इस बार टेस्ट सीरीज में तो और कम हो जा रहे है फिर मैंने एक काम गारा इसको छोड़ दिया दिमाग से ही निकाल जाए क्या क्योंकि पेपल देते हैं टाइम जब ज़्यादा कोशन होने लग जा देना तो फिर से वही चीज दिमाग में आती है कि यार अब आजाएगी फरस्ट रिंक तो फिर हड़डा जाते हैं तो दीरे दीरे करके ये माइन से ये चीज निकली गई कि रेंक लगानी है तो पूरी इंपोर्ट क्या पाइट जो है वे इनेलेसिस का है और आंछी इनलेस द्समे partner का रहें से पहले हर स्टरीड़ा को मैं पूरा अपना कोर्स म Soviets करता था ना फूरा मैठ रूरीजिंग पूरा इंगलिश और कॉंप्यूटर निलिश का तो ऐसा था कर जो फस्तभ और सेंड ह ब् पर उसमें एक बात थी के उसमें टाइमतेटिंग प्रोसेस है यह और इने जल्दी मेरा नहीं हो पाता तो इसलिए मेंने निमसेट पर स्विच करा था और मैं अब मैं मैंच बग्राउंड से हूं मेरे जे डबी भी कौलिफाई हुआ था 2015 में मेरे JWE qualified हुआ था और Math section अच्छा था तो और Nimset के बारे मेरे को इस टाइम पर पता भी था कि बच्छो जो मैं जब आये था तो मैं आते हुए भी मेरे को question attempt नहीं हो पाते है पेपर शूट जाता था स्टार्टिंग में तो और यहां तो फिर गड़ड़ी हो जाती थी कभी-कभी तो OMR भरने की आदत भी नहीं रहती तो A कभी लगा दिया, B कभी कुछ लगा दिया, paper म में नहीं भारा तो यह घर पर जाके जब देखता था मेरा score calculate करता था और जब rank card का score calculate करता था तो सबज में आता था और सारे previous year paper impetus में तो हुए हुए, साथ में मैंने घर पर दो-दो बाल दिये time लगा के, एक एक घंटे का मैंने time लगाया और सारे previous year paper को दो-दो-तीन बार दिया, सर बोलते थे कि आप एक paper को अगर repeat करोगे तो आपकी speed अपने बूस्ट हो जाएगी, और जब same paper को अपन देते हैं तो familiarity उस paper से बढ़े जाती है और आपको जब paper आएगा तो लगेगा नहीं कि नया pattern का आया है, और एक और चीज में करता था कि मेरे पास IIT.JE के previous year paper क पूरी solve book थी including advance, तो उसमे paragraph, subjective, match the column और JEE men's के question और integer type, वो सब मैं करता था practice में, और जब भी मेरे को ऐसा लगता था, यह section मेरा week है तो पहले मैं RD उठाता था, RD solve करने के बाद, JEE के previous year questions और NIMSET, BHU, even मैंने KIIT के MCA के previous year paper भी solve करें, KIIT के और क्या अपना MPA है, क्योंकि short test ज paper रखके चालो हो जाता था, तो इस तरीके से जब भी previous year paper देते हैं, तो उससे previous year paper में कुछ-कुछ questions tricky होते हैं, जो जिसमें हमें stuck हो सकते हैं, तो उसे एक idea लगता है कि कौनसे question को छोड़ना और कौनसे को attempt करना है, तो यह सरत-सर के जब video आते थे, और doubt एक बात बहुत काम कैसे करें, या revision कैसे करें, तो मैं को YouTube से मिल जाता था, YouTube कभी ऐसा नहीं लगा कि यार मैं घर बेटके अलग से पढ़ रहा हूं, तो जब भी भी test यहां पर देने ही आता था, और सरे-सर की classes जो end time पर सर ने दी थी हमको, life classes दी थी YouTube पर available थी, जो previous year paper solve थे, तो वह देखत थी और यहां पर जब बच्चों से जो मेर से कोशन छूट जाते थे, अगर वो किसी एक बच्ची ने भी attempt करें, मतलब वो कोशन doable है, अब मैं उन बच्चों से कोशन पूछता था था, तो वो मैं एक अप्रोच बता थे थी कि यार इस इस तरीके से होगा तो हो जाएगा, जो कोशन आप से छूट रहे हैं, वो देखो किसी ने अगर attempt करा है, तो मतलब वो कोशन पेपर में हो सकता है, और इस तरीके से मैं धीर धीर इंप्रोव्मेंट होने लगा मेरा, और मोटिवेशन सर बहुत, मतलब शांदार करते हैं, मोटिवेशन का तो मैं बोल जिन सकता, कभी भी सेर्फ डिप्रेस हो जाता था, तो सर के वीडियो देख के मेरे को मोटिवेशन अपने आप मिल जाता था, और सर हमारे संडे के दिन आते थे, तो पूछते थे, किसके क्या स्कोर है, और बताते भी थे गलतियां, तो थेंक, थेंक्स तू शरत सर, एंक्स तू इंप को एक ही अम को थेंक्स को को और दूसरी अपुरोच से अपरोच सकते हैं, जब तक याक को टो थी टाइम नहीं करते हैं, एऊप्रोच नहीं बनती तो ये चीज़ब अपने आप में डवलब करो, पंकाजी, आप का स्थार्ठ है